Class 10th का साइंस का चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है Acids Bases and Salts, इस चैप्टर की Activity 2.11 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है Activity 2.11। हमारी साइंस के बुक के अंदर जो Activity 2.11 है उसे हमने डिस्कस करना है। चलो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं। Test the pH values of solutions given in table 2.2। आपकी साइंस के बुक के अंदर टेबल 2.2 बना हुआ है, उसके अंदर काफ़ी सारे सॉल्यूशंस लिखे हुए हैं। हर एक सॉल्यूशन की पीएच वैल्यू कितनी है वो आपने बतानी है। सॉल्यूशन की पीएच वैल्यू कितनी है वो तो हम बता देंगे, लेकिन यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि ये पीएच वैल्यू ये होता क्या है, इसका मतलब क्या होता है। पहले जो पीएच का मतलब क्या होता है उसे डिस्कस कर लेते हैं। देखो पीएच होता है power of hydrogen. PH value क्या होता है, सिंपल लैंग्वेज में अगर बोलें तो ये एक नंबर होता है। अब उस नंबर का फायदा क्या है, उस नंबर से डायरेक्टली हम बता सकते हैं कि सॉल्यूशन एसिडिक है, बेसिक है या फिर न्यूट्रल है। तो अगर आपको किसी सॉल्यूशन की पीएच वैल्यू पता है तो वहां से डायरेक्टली आप बता सकते हो कि सॉल्यूशन एसिडिक है, सॉल्यूशन न्यूट्रल है या फिर वो सॉल्यूशन बेसिक सॉल्यूशन है। किसी भी सॉल्यूशन की जो पीएच वैल्यू है ना वो 0 से लेकर 14 तक कुछ भी हो सकती है। पीएच वैल्यू किसी भी सॉल्यूशन की 0 हो सकती है, 14 भी हो सकती है और 0 और 14 के बीच का भी कोई भी नंबर हो सकता है। डेसिमल पॉइंट में भी हो सकती है, 5.7, 5.8 ऐसी वैल्यू भी हो सकती है, पर 0 और 14 के बीच की ही होगी, या तो 0 होगी या 14 होगी या 0 और 14 के बीच का कोई नंबर होगा। अब ये देखो, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई आपको सॉल्यूशन दिया जाता है और आपको ये बता दिया जाता है कि ये वाला जो सॉल्यूशन है इसका पीएच 7 है, तो इसका मतलब वो सॉल्यूशन एक न्यूट्रल सॉल्यूशन है। जो भी न्यूट्रल सॉल्यूशन होगा उसका पीएच 7 होगा। अगर किसी सॉल्यूशन का पीएच 7 से कम है तो इसका मतलब वो सॉल्यूशन एसिडिक है। अब पीएच वैल्यू 7 से जितनी ज्यादा कम होगी वो सॉल्यूशन उतना ज्यादा एसिडिक होगा। किसी सॉल्यूशन की पीएच वैल्यू अगर 0 है तो इसका मतलब वो सॉल्यूशन कंप्लीटली एसिडिक सॉल्यूशन है। क्लियर हो गया? अगर पीएच वैल्यू 7 है इसका मतलब सॉल्यूशन एक न्यूट्रल सॉल्यूशन है। पीएच वैल्यू 7 से अगर कम है तो इसका मतलब वो एसिडिक सॉल्यूशन है, और वैल्यू 7 से जितनी ज्यादा कम होगी वो उतना ज्यादा एसिडिक सॉल्यूशन है। अगर किसी सॉल्यूशन की पीएच वैल्यू 7 से ज्यादा है इसका मतलब वो बेसिक सॉल्यूशन है, और वैल्यू 7 से जितनी ज्यादा होगी वो उतना ज्यादा स्ट्रांगली बेसिक होगा। और पीएच वैल्यू अगर 14 है तो इसका मतलब वो काफी ज्यादा स्ट्रांगली बेसिक सॉल्यूशन है, कंप्लीटली बेसिक सॉल्यूशन है। इतना क्लियर हुआ? अब आगे देखते हैं, थोड़ा और डिटेल में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं।
देखो कोई भी सॉल्यूशन है ना, सॉल्यूशन के अंदर अगर H पॉजिटिव आयंस ज्यादा क्वांटिटी में प्रेजेंट है तो इसका मतलब वो सॉल्यूशन एसिडिक होता है। और किसी सॉल्यूशन के अंदर अगर OH नेगेटिव आयंस ज्यादा क्वांटिटी में प्रेजेंट है तो इसका मतलब वो सॉल्यूशन एक बेसिक सॉल्यूशन है। अगर किसी सॉल्यूशन के अंदर जितने H पॉजिटिव आयंस हैं एग्जैक्टली उतने ही OH नेगेटिव आयंस हैं, बराबर है, तो वो सॉल्यूशन एक न्यूट्रल सॉल्यूशन है। एसिडिक सॉल्यूशन की जो एसिडिक प्रॉपर्टीज होती है ना, वो H पॉजिटिव आयंस के प्रेजेंट होने की वजह से ही होती हैं। सॉल्यूशन के अंदर जितने ज्यादा H पॉजिटिव आयंस प्रेजेंट होंगे उस सॉल्यूशन का उतना ज्यादा एसिडिक बिहेवियर होगा। और किसी सॉल्यूशन के अंदर जितने ज्यादा OH नेगेटिव आयंस प्रेजेंट होंगे उस सॉल्यूशन का उतना ज्यादा बेसिक बिहेवियर होगा। क्लियर हुआ? तो जो सॉल्यूशंस एसिडिक होते हैं उनके अंदर H पॉजिटिव आयंस ज्यादा क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं। जो सॉल्यूशंस बेसिक होते हैं उनके अंदर OH नेगेटिव आयंस ज्यादा क्वांटिटी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट आपको यह बताना था, देखो अब आपको ये तो क्लियर है ना कि अगर किसी सॉल्यूशन के अंदर H पॉजिटिव आयंस ज्यादा है तो इसका मतलब वो सॉल्यूशन एसिडिक है। अब किसी सॉल्यूशन के अंदर H पॉजिटिव आयंस हैं कितने, वो उस सॉल्यूशन की आयन कॉन्सेंट्रेशन को लिखकर बताया जाता है। और आयन कॉन्सेंट्रेशन को ना ऐसे लिखा जाता है, फॉर एग्जांपल कोई एक सॉल्यूशन है, उसकी आयन कॉन्सेंट्रेशन मतलब H पॉजिटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है वो ये लिखी हुई है ten raise to power minus seven mole per litre. जो आयन कॉन्सेंट्रेशन होती है ना वो मोल पर लीटर इस फॉर्म में लिखी जाती होती है। अब टेन की पावर के अंदर माइनस साइन के आगे ये वाला जो नंबर लिखा होता है ना, बस इसी नंबर को पीएच बोला जाता होता है। सॉल्यूशन के अंदर H पॉजिटिव आयंस कितने हैं वो अगर बताना है तो कैसे बताएंगे? आयन कॉन्सेंट्रेशन लिखनी पड़ेगी, H पॉजिटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है वो लिखनी पड़ेगी। कॉन्सेंट्रेशन को लिखने का पूरा तरीका ये होता है, टेन रेज टू पावर माइनस, यहाँ पे कोई नंबर आएगा, फिर मोल पर लीटर। अब काम को आसान करने के लिए ऐसे पूरे का पूरा नहीं लिखा जाता, टेन के पार के अंदर माइनस साइन के आगे ये वाला जो नंबर आएगा ना, सिर्फ इस नंबर को बता दिया जाता है। एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। सपोज किसी सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन यही है ten raise to power minus seven mole per litre, तो ten raise to power minus seven mole per litre ये पूरा का पूरा लिखने की बजाय टेन की पावर के अंदर माइनस के आगे सेवन है ना, तो बस सेवन लिख दिया जाता है। इसका मतलब इसका जो पीएच है वो सेवन है, सेवन है तो ये न्यूट्रल है। दूसरा एग्जाम्पल देखो, अगर किसी सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन ये है ten raise to power minus three, आगे ये लिखना है मोल पर लीटर, मोल पर लीटर, तो टेन की पावर के अंदर माइनस साइन के आगे थ्री लिखा हुआ है ना, इसका मतलब इसका जो पीएच है वो थ्री है। पीएच अगर सेवन से कम है तो इसका मतलब सॉल्यूशन एक एसिडिक सॉल्यूशन है।
एक और एग्जांपल देखो, किसी सॉल्यूशन के अंदर H पॉजिटिव आयन की कॉन्सेंट्रेशन ये है ten raise to power minus eleven आ गई है मोल पर लीटर, यहाँ पे मोल पर लीटर, तो टेन की पावर के अंदर माइनस के आगे इलेवन लिखा हुआ है ना, तो इसका मतलब इसका जो पीएच है वो इलेवन है। आयन कॉन्सेंट्रेशन को पूरा का पूरा लिखकर बताने की बजाय सिर्फ टेन की पावर के अंदर माइनस के आगे वाला जो नंबर लिखा होता है ना, उस नंबर को ही लिख देते हैं और इसी नंबर को फिर हम पीएच बोलते होते हैं। पीएच वैल्यू सेवन से बड़ी है, इसका मतलब सॉल्यूशन बेसिक सॉल्यूशन है। क्लियर हुआ? अब जरा आप मेरे को एक बात बताओ, पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन। किसी भी सॉल्यूशन के अंदर कौन-कौन से आयंस प्रेजेंट होंगे? H पॉजिटिव आयंस और OH नेगेटिव आयंस। बाकी के जो आयंस प्रेजेंट होते हैं उससे अपने को मतलब नहीं है। एसिडिक प्रॉपर्टीज होती हैं H पॉजिटिव आयंस के प्रेजेंट होने की वजह से और बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं OH नेगेटिव आयंस के प्रेजेंट होने की वजह से। तो जो पीएच है वो आपको ये बताएगा कि सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है या फिर न्यूट्रल सॉल्यूशन है। किसी भी सॉल्यूशन की जो पीएच वैल्यू है वो कहां से कहां तक हो सकती है? जीरो से लेकर फोर्टीन तक हो सकती है। पीएच वैल्यू जीरो हो सकती है, फोर्टीन भी हो सकती है और जीरो और फोर्टीन के बीच का भी कोई नंबर हो सकता है। अगर पीएच वैल्यू सेवन है इसका मतलब सॉल्यूशन न्यूट्रल है, सेवन से कम है तो सॉल्यूशन एसिडिक है। वैल्यू सेवन से जितनी ज्यादा कम होगी सॉल्यूशन उतना ज्यादा एसिडिक होगा। अगर पीएच वैल्यू सेवन से बड़ी है मतलब सॉल्यूशन बेसिक है, सेवन से जितनी ज्यादा बड़ी होगी सॉल्यूशन उतना ज्यादा बेसिक होगा। और किसी भी सॉल्यूशन के अंदर क्या होता था, H पॉजिटिव आयंस होते हैं या फिर OH नेगेटिव आयंस होते हैं। H पॉजिटिव आयंस अगर ज्यादा है तो वो एसिडिक सॉल्यूशन है, OH नेगेटिव आयंस अगर ज्यादा है तो वो बेसिक सॉल्यूशन है। इतना क्लियर? और ये कॉन्सेंट्रेशन वाली कहानी आपको आगे समझ में, शॉर्ट फॉर्म में अपना काम आसान किया हुआ है। पूरी कॉन्सेंट्रेशन लिखने के बजाय बस ये जो आखिरी यहाँ पे नंबर होता है ना, उस नंबर को लिख देते हैं, वहां से ही पता चल जाता है कि पीएच कितनी होने वाला है। अब आते हैं टेबल के ऊपर। टेबल में क्या है, कुछ भी नहीं है। मेन आपको ये पता होना चाहिए था कि पीएच होता क्या है, उसका मतलब क्या होता है। अब ये देखो यहाँ पे ना सॉल्यूशंस के नाम लिखे हुए हैं, उसके बाद ये कलर ऑफ पीएच पेपर लिखा हुआ है। अगर आपने टेस्ट करना है ना कि किसी सॉल्यूशन का पीएच वैल्यू कितनी है, तो एक यूनिवर्सल इंडिकेटर होता है, एक स्ट्रिप होती है, पेपर की एक स्ट्रिप होती है। उस स्ट्रिप को आप सॉल्यूशन के अंदर डिप करोगे, डिप करने के बाद क्या होता है, वो जो पेपर की स्ट्रिप है ना, जिसे यूनिवर्सल इंडिकेटर भी बोलते हैं, उसका कलर चेंज हो जाता है। तो उसका कलर कौन सा हो गया है, <clears throat> चेंज होने के बाद कलर कौन सा हो गया है, उस कलर के साथ ना आपको एक कार्ड भी मिलता है जिसके ऊपर नंबर्स लिखे होते हैं। तो कलर को उस कार्ड के साथ मैच करके बस आप बता सकते हो कि उसकी पीएच वैल्यू कितनी है। अगर आपको पीएच वैल्यू पता चल जाए तो आप आसानी से बता सकते हो कि वो एसिडिक होगा या फिर बेसिक होगा। वैल्यू अगर सेवन से कम है तो एसिडिक है, वैल्यू अगर सेवन, पीएच वैल्यू अगर सेवन से ज्यादा है तो इसका मतलब वो बेसिक है। अब देखो सलाइवा, जब भी हम खाना खाते हैं तो हमारे खाने, खाना जब हम चबा रहे होते हैं तो उस समय हमारे माउथ के अंदर सलाइवा जनरेट हो जाता है ना, तो बिफोर मील, खाना खाने से पहले वाली सिचुएशन के अंदर जो सलाइवा माउथ में जनरेट होता है उसको पीएच पेपर से चेक करोगे तो ग्रीन कलर शो करेगा, मतलब उसका जो पीएच है वो 6.8 से 7.4 के बीच में कहीं पे हो सकता है। वैल्यू 6.8, 6.9, 7, 7.1, 7.2, 7.3, 7.4 ऐसे कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो ये हल्का सा एसिडिक या फिर हल्का सा बेसिक होगा। सलाइवा आफ्टर मिल्क, खाना खाने के बाद की सिचुएशन में सलाइवा आप पीएच पेपर पे चेक करोगे येलो आएगा। येलो के लिए जो वैल्यू होती है 5.8 होती है, 7 से कम है तो इसका मतलब ये एसिडिक है। क्लियर हो गया क्या लिखा हुआ है? यहाँ पे सॉल्यूशंस के नाम लिखे हुए हैं। ये कलर कौन सा हो जाएगा जब आप पीएच पेपर से चेक करोगे या यूनिवर्सल इंडिकेटर से जब आप चेक करोगे तो चेक करने के बाद कौन सा कलर शो करेगा वो यहाँ पे लिखा हुआ है, और उस कलर के रिगार्डिंग कौन सी पीएच वैल्यू होती है वो यहाँ पे लिखी हुई है। वैल्यू अगर 7 से कम है तो सॉल्यूशन एसिडिक है, जैसे वैल्यू 7 से कम है ना, वैल्यू जब भी 7 से कम है तो सॉल्यूशंस एसिडिक होंगे, वैल्यू अगर 7 से ज़्यादा है तो जो सॉल्यूशंस हैं वो बेसिक होंगे। ये लास्ट वाले जो दो हैं वो काम के उनको देख लो। ये लिखा हुआ है 1 mole of sodium hydroxide. 1 mole of sodium hydroxide का मतलब होता है कि 1 लीटर के अंदर ये 1 मोल ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड के पार्टिकल्स प्रेजेंट है, इतने पार्टिकल्स प्रेजेंट है, कितने? 1 mole of sodium hydroxide present है। तो इसका जो पीएच है वो 14 है, मतलब ये स्ट्रांगली बेसिक है, कंप्लीटली बेसिक है। और 1 मोल ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब 1 लीटर के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड 1 मोल इतनी क्वांटिटी के अंदर प्रेजेंट है, तो इसका जो पीएच होगा ना वो 0 होगा। 0 का मतलब है कि ये स्ट्रांगली एसिडिक है। बाकी इन सब के भी लिखे हुए हैं, इसमें आगे कुछ समझाने का है नहीं, बस यहाँ पे सॉल्यूशन का नाम है, कलर क्या आने वाला है इंडिकेटर पे, ये उसकी पीएच वैल्यू है। वैल्यू 7 से कम है तो एसिडिक है, वैल्यू 7 से अगर ज़्यादा है तो बेसिक है। अब जैसे टैप वाटर है, टैप वाटर अब अलग अलग जगह पे टैप वाटर का जो पीएच है वो अलग अलग आएगा। हिमाचल में कहीं पे पीएच निकालोगे कुछ और आएगा, राजस्थान में कुछ और आएगा, गुजरात में कुछ और आएगा। तभी यहाँ पे जो इसकी रेंज है ना, रेंज लिखी हुई है कि 6 से 8.5 के बीच में हो सकता होता है। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।